कि इस वार होगोस के अंदर काफी कमाल कमाल के इंट्रेस्टिंग चिंजिंग की गई है जो कि आपको रियली में काफी यदा है जो पसंद आने वाला है जिसकी कंप्लेट डिटेल में आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं तो आप यहां पर इस वीडियो को वाज करके कं को यूज करना है या फिर निक्स्ट अप्टीट या किसी अधर लोम काहजा आपको वेट करना है तो वीडियो को सुरू करते हैं और फाइंड आउट करते हैं नए चीजों के बारे में प्रफॉएंस के बारे में और बाकि इस्टिविटी के बारे में तो चलिए तो हरवार के तरह हम आगे हैं इसके अबाउट के पेज पर यहां पर इंड़ार वरजिन 10 और वो का जो वरजिन दिखने को मिलता है फाइव मार्च को यहां पर सिक्यूर्टी पैच लेवल दिया गया है साथ से यहां पर जो इसका ब्यूल डेट है मार्च 12 का दिखने को मिलत करेंगे सबसे पहले यहां पर मल्टिव जासे काउंट बुकरा देखनी को मिलता है उसके बार यहां पर डिजिटल वेवलविंग और बागी अधर चीज़े और मोस्ट इंट्रेस्टिंग चीज़े जो बहुत होना यानि काम ना करना तो आपका फाइनली है जो फिक्स हो च होते हैं तो यहां पर आपको मिलता है डिस्प्ले जहां पर डार्क टीम के साथ सीडिल एड किया गया है जिसके नुसरा आप सेडियूज को टाइम सेट कर सकते हो ताकि वो आटो अन हो जाए और और ऑटो आफो जाए तो यह काफि अच्छा है जो दिया गया है वाकी वही वगर आपको देखनी को मिल जाता है जो कि हमें Android 10 को से देखनी को मिलता है यहाँ पर वही सारे option देखनी को मिलते हैं और display cutout जो कि हमारे किसी काम का नहीं है अब बात करते है advanced control की तो यहाँ पर आपको MI sound enhancer देखनी को मिलता है जिसके font thoughts आपको bold दिखाई देते हैं और साथी साथ यहाँ पर भी bold दिखाई देता है यहाँ पर जो gain है और microphone का है वह आप change कर सकते हो torch के lightning वगरे control कर पाओगे यहाँ पर strength है feedback का display का जो color है यानि color जो collaboration है calibration calibration क्या होता है ठीक है वह आप जो कर पाओगे साथ साथ यहाँ पर आपको मिल जाता है इसका mode जो कि आप अपने mood के चेंज कर सकते हैं इसके mode को जैसे कि हमारा balance, performance, battery और gaming तो gaming करना है तो gaming, battery चाहिए तो battery, normal सब कुछ करना है तो balance आपको performance मतलब है तो फिर performance तो अला-अलाग आपको जो मिल जाता है यहाँ पर score का detail जो कि आप control कर सकते हैं अपने phone के RAM के management को आएके और बात करते हैं कि यहाँ पर कई सारे चीज़े की गई है जैसे कि आपका जो longer screen suit है जो facility add कर दिया गया है जो कि oxygen device से जो लिया गया है यानि one plus के device है तो यह आपका यह जो काम करता है यह जो hardware बटन के lightning है इसमें थोड़ बूत एक्स्टाक्रमाजिशन एड़ कर दी गई है जो कि काफी अच्छा बात है साथ-सफोर्ड का इनिवेशन थोड़ सा इंप्रूड किया 27 तो यह info जो आपको जो होगा कुछ इस जगए से इनेवर करके focus mode gray scale और balance जो कि अभी मैंने performance को change किया है आप यह से single tap पे जो change कर सकते हो ते भी काफी अच्छा जो option है जो add कर दिया गया है मौई पर बात करें इसके age lightning की तो उसके लिए हमको आना होगा इसके notification के option के उपर जहाँ पर आप देखो है कि always on का एक नया option add हो गया है age lighting से regarding जो कि आपको जो अब कर सकते हो मौई पर जैसे lock होता है कोई message receive होगा तो आपको यहाँ पर notification lights वगरा देहने को मिलेगा तो अब देख से तो यह continue बार बार है जो सो हो रहा है जो तक स्क्रीन ओन है तो यह आपको करते हो एंबेंट के अंदर always on और बाकि अधा चीज़े देहने को मिलती है जो कि perfectly work करता है बटन के अंदर आप देख पाए कि यहाँ पर जो controller वैक एंसर और बाकि अनिमेंस और हर एक बटन के उपर जिटना होगा वो चीज़े long press का time out कि इतना होना चाहिए यह भी आपको पर दिया गया है जो कि MS के अंदर है और swipe and hold वगर आपको देहने को मिलता है तो काफी अच्छे सेख्टा features add किये गए है और haptic feedback हटिक जगा जब देहने को मिल जाता है चाहिए वो आपका screen suit हो या back button का हो hardware keys का हो यह काफी अच्छा change यहां पर नजर आता है वह यह पर हम बा यहां पर आपडेट हो जाएगा और यहां पर सो होने लग जाएगा तो नेट फर अपड़ेट नहीं हुआ है तो मैं आपको विडियो एडिटिंग के टाइम पे या फिर डिस्क्यूशन में में मेंटेन कर दूँगा कि हमारा device certified सो कर रहा है नहीं और यहां पर हमारा है जो मैजिक्स यह जो नेट सेपी पास है यानि पास है तो वो भी आपको fix मिलेगा अब बात कर लेते इसके अंटूटू की जो की balance के mode पे है जो की 96877 का है जो की काफी अच्छा है क्योंकि यहां पर मैंने 8.1.8 ओला जो अंटूटू का version यूच किया है वहां पर मैंने इसे जो का profile दिया गया है gaming का balance का battery का performance का यह उतना ज्यादा है जो powerful नहीं है इतना ज्यादा है जो huge change नहीं प्रवाइट कर रहा है बट आप huge change चाहते हो तो आप जो इसे बताना की रोम कैसा लगा आप इसे यूज़ करना चाहोगे आप इसे यूज़ करना चाहोगे आफे next update का wait करो होगे so guys मिलते ने की video में है और यह रोम मुझे really में काफ जादा impressive लगा और मैं यहाँ यहाँ पी use करना हूँ इसका vanilla version जिसके अंदर जो gaps include नहीं रहता है तापकी मर्च यह क्या आप कौन सा use करना चाहते हो अगर आप GFL यूज़ करोगे कि यह जो quad recording और यह एक्ट्रा features मि सपोर्ट नहीं करता है तब decision आपको लेना है कि gaps चाहिए without recording या without gaps चाहिए with recording so bye bye